हेलो एब्रीवन हमारे पास क्वेश्चन है रेंकिंग का और चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे बनाया जाता है तो प्रश्चन में दिया गया है तीस बच्चों की एक पंक्ती में पी एम के दाएं पांचवा है यानि की टोटल बडावर लेफ्ट प्लस राइट माइनस वन और इसमें क्या लिखा तीस बच्चों की पंक्ती में तो यह हो गया टोटल में हो गया थाटी लिख रहा है कि जो पी एम के दाएं पांचवा है जो पंक्ती के दाएं से अठारा हुआ है पी जो है एम के दाएं है पांचवा है यह इसमें कहा गया जो पंक्ती के दाएं से अठारा है यानि कि एम जो है एम जो है वह पंक्ती के दाएं छोड़ से कितने नमबर पर है तो 18 नमबर पर है यह लि जो situation आएगा वो क्या आएगा तो स्टार्टिंग राइट साइड से आएगा वो 13 नमबर पर ठीक है मैनस वन टोटल कितना है तो 30 अब यहां पर हमको खवाट निकाल लेना हमारे question का answer आजागा तो 13 मैनस 1 इकवल टो 12 12 में कितना एड करेंगे जो हमें की 30 हो जागा तो 18 एड कर देंगे हमें 30 प्राप्त हो जागा यानि कि हमारे question का answer हो जागा 18 option हो जागा इसका इन में से कोई नहीं